नमस्कार फ्रेंड्स, चानक्य जिनका जनम 3rd century BC में हुआ था, जिनको हम विश्नु गुप्त और कोटले के नाम से भी जानते हैं कई विद्वानों ने माना है कि चानक्य की एक्सपर्टीज बहुत सारे एरिया में थी लाइक, मेनेजमेंट, इकोनोमिक्स, पोलिटिक्स, लॉव, लिडर्शिप, गॉवर्नेंस और मिलिटरी वर्ड, टैक्टिक्स में चानक्य के वज़े से ही नंदा डैनिस्टी का अंत हुआ और चंडगुप्त मौर्यार राजा बना जो की उनका स्टुडेंट था एलेक्सेंडर, जो पूरी दुनिया को जीतना चाहता था, उसको हराने का क्रेडिट भी चानक्य को ही जाता है आईए आज मैं आपको कॉर्परेट चानक्य से न्यू स्टार्टप के लिए कुछ की लर्निंग्स बताता हूँ इसलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें So, let's start बहुत सारी लोग बिजनेस स्टार्ट कर लेते हैं पर कुछ समय के बाद उनका बिजनेस बंद हो जाता है आज के कॉर्परेट वर्ड और इंटरनेट के युग में डेली बहुत सारे कॉम्पिटिटर्स आते हैं इस कॉम्पिटिटिव मार्केट में हमें सर्वाइब करने के लिए चानक्य कहते हैं कि हमें किसी भी business को establish करने के लिए seven pillars बनाना चाहिए First, the leader किसी भी company को चलाने के लिए हमें एक leader की आविशक्ता पड़ती है Leader को visionary होना चाहिए और अच्छा leader वही होता है जो company को सही direction में ले जाए चनक्य के time में ये उपादी राजा को दी जाती थी और आज के corporate world में हम leader को हम कह सकते हैं कि leader हो ही है like CEO, director या fit chair में Second pillar है the manager Manager हो होता है जो leader के absence में पूरी command अपने हाथ में ले लेता है Manager हमेशा leader के निर्देशों को follow करता है Third, the market, client और customer कोई भी business को establish और progress करने के लिए हमें market और client या customer का हमेशा ध्यान रखना चाहिए इसलिए हमें निरंतर market की need analysis करते रहनी चाहिए Fourth pillar, head office किसी भी war में जाने के पहले हमें निरंतर अपनी strategies को refine करते रहना चाहिए इसके लिए चानक्य कहते हैं कि एक control room होना चाहिए जहां पर हम अपनी company का future strategies बनाते हैं Fifth pillar, the treasure Business में पैसा सबसे important role play करता है और हम कह सकते हैं कि ये business का backbone है इसलिए हमें पैसे को manage करना भी आना चाहिए Sixth pillar, the team किसी भी war में जाने के पहले हमें well equipped and well trained army चाहिए और business terms में हम इस army को team कहते हैं जो हमेशा company के लिए काम करते रहती हैं जैसे salesman, accounts, driver, peer and all employees Seventh pillar, the friend or consultant जब भी हम कोई काम करते हैं तो हम उसमें गलती नहीं निकाल सकते इसलिए हमें एक consultant रखना चाहिए जो कि निरंतर हमें guide करते रहे और हमें direction देते रहे चानक के कहते हैं कि business leader में सबसे important quality होती है कि वो secrecy को कैसे maintain करे जब भी कोई tailor कपड़ा काटता है तो कपड़ा काटने के पहले वो दो बार जरूर सोचता है उसी तरह से business का golden rule है कि कुछ भी बोलने के पहले हमें दो बार जरूर सोचे किसी भी target को हम अकेले achieve नहीं कर सकते हमें इसके लिए team चाहिए ही चाहिए और team से काम करवाना कोई आसान काम नहीं है तो team work के लिए management को team की problem time to time उनसे meeting करके solve करनी चाहिए कई बार team में discipline maintain करने के लिए हमें team को punishment भी देना पड़ सकता है किसी भी organization का leader के पास full authority होती है punishment देने की अगर time to time leader punishment नहीं देगा तो ऐसी भी possibility है कि उसके नीचे वाला leader उसको bypass करके सारे company का discipline खराब कर सकता है leader को punishment देते वक्त बिल्कुल Hitler के जैसे भी नहीं हो जाना चाहिए और बहुत ज़्यादा soft भी नहीं होना चाहिए किसी भी company को starting में एक आदमी ही operate करता है धीरे धीरे जैसे company grow करती है तो उसके साथ team जुडते चली जाती है business को सही direction में चलाने के लिए हमें man dependency से system oriented काम करना चाहिए जिससे कि हम जब भी चाहें किसी भी area में कभी भी audit कर सकें और अब मैं बताता हूँ कि चानक्य के तरफ से किसी भी organization में four types के power क्या होते हैं intellectual power, man power, financial power, power of enthusiasm and moral अगये इसको तोगा detail में समझते intellectual power, knowledge एक power है किसी भी organization के लिए ये एक intangible asset है जिसको हम छू नहीं सकते पर हम हर एक employee में महसूस कर सकते हैं अब जो यूग आने वाला है वो knowledge revolution होगा इसलिए highest paid executive उनके knowledge के basis पे ही evaluate कि जाते हैं ना कि उनकी degree के basis पे second power है man power किसी भी organization के लिए man power सबसे बड़ा asset होता है man power दो types के होते हैं internal and external man power internal man power जैसे employees, board of directors और share holders और वहीं पर external man power जैसे हमारे customers और suppliers third financial power अगर organization को smooth चलाना है तो इसके लिए हमें financial independence होनी चाहिए अगर हम financially independent होंगे तभी हम future के growth के लिए अपने profit में से कुछ share future R&D, new projects और किसी social cause के लिए invest कर सकते हैं और fourth power है, power of enthusiasm and moral और एक leader जिसका moral हमेसा high रहता है वहीं इन तीन factors को create कर सकता है लीडर के अंदर की quality को जानने के लिए हमारा चानक के series का second part next week को जरूर देखें चानक्य जिसे कोटिले और विश्नु गुपता के नाम से भी जाना जाता है इन्होंने नंद डाइनेस्टी को खत्म करवा के चंद्रगुपत मौर्या को राजा बना दिया अलेकजंडर को भी कोटिले की वजह से हिंदुस्तान में हार का सामना करना पड़ा जो की पूरी दुनिया को जीतने के इरादे से निकला था दोस्तों, चानक्य ने अपनी पूरी जिंदगी का काम दो किताबों में बाटा है ये है कोटिले अर्थशास्त्र और चानक्य नीती आज हम चानक्य नीती के बारे में सुनेंगे चानक्य नीती पंक्तियों के रूप में लिखी गई है, इसमें कोई कहानी नहीं है, लेकिन ग्यान कूट-कूट कर भरा हुआ है चानक्य नीती एक पंडित भी घूर कष्ट में आ जाता है, यदि वो किसी मूर्ख को उपदेश देता है, यदि वो एक दुष्ट पतनी का पालन पोशन करता है, या किसी दुखी व्यक्ति के साथ अत्यन्त घनिष्ट संबंद बना लेता है दुष्ट पतनी, जूठा मित्र, बदमाश नौकर और सर्प के साथ निवास, साक्षात मृत्यु के समान है व्यक्ति को आने वाली मुसीबतों से निपटने के लिए धन संचय करना चाहिए, उसे धन संपदा त्याग कर पतनी की सुरक्षा करनी चाहिए, लेकिन यदि आत्मा की सुरक्षा की बात आती है, तो उसे धन और पतनी दोनों को तुक्षे समझना चाहिए उस देश में निवास ना करें, जहां आपकी कोई इज़त नहीं हो, जहां आप रूजगार नहीं कमा सकते, जहां आपका कोई मित्र नहीं, और जहां आप कोई ग्यान अरजित नहीं कर सकते अच्छा मित्र वही है जो हमें निम्न लिखित परिस्तितियों में नहीं त्यागे, आवशक्ता पढ़ने पर, किसी धुर्गटना पढ़ने पर, जब अकाल पढ़ा हो, जब युद्ध चल रहा हो, जब हमें राजा के दरबार में जाना पढ़े, और जब हमें शम्शान जाना पड़े, भूजन के योग्य पदार्थ और भूजन करने की ख्षमता, सुंदर्स्त्री और उसे भूगने के लिए काम शक्ती, परियाप्त धनराशी, तथा दान देने की भावना, ऐसे संयोगों का होना, सामान्य तपका फल नहीं है, उस व्यक्ति ने धर्ति पर ही स पर संतोश है, ऐसे लोगों से बचे, जो आपके मुँपर तो मीठी बातने करते हैं, लेकिन आपके पीठ पीछे, आपको बरबाद करने की योज ना बनाते हैं, ऐसा करने वाले तो उस विश के घड़े के समान हैं, जिसकी उपरी सता दूद से भरी हुई है, एक बुरे मि से परदा खोल देंगे, लाड़ प्यार से बच्चों में गलत आदतें ढलती है, उन्हें कड़ी शिक्षा देने से वे अच्छी आदतें सीखते हैं, इसलिए बच्चों को जरूरत पढ़ने पर दंडित करें, ज्यादा लाड़ ना करें, प्रेम और मित्रता बराबर वालो को ही सम्मान मिलता है, व्यवसायों में वानिज्य सबसे अच्छा है, एवं उत्तम गुणों वाली स्त्री अपने घर में सुरक्षित रहती है, एक दुर्जन और एक सर्प में ये अंतर है कि साप तभी डंक मारेगा जब उसकी जान को खत्रा हो, लेकिन दुर्जन पग हानी पहुचाने की कोशिश करेगा, रूप और योवन से संपन तथा कुलीन परिवार में जन्म लेने पर भी विद्याहीन पुरुष पलाश के फूल के समान है, जो सुंदर तो है, लेकिन खुश्बुर, कोयल की सुंदरता उसके गायन में एक कुल का बलेदान दे, देश तरह सारावन केवल एक ही पुश्ब एवं सुगंध भरे व्रिक्ष से महक जाता है, उसी तरह एक ही गुणवान पुत्र पूरे कुल का नाम बढ़ाता है, पांच साल तक पुत्र को लाड़ एवं प्यार से पालन करना चाहिए, दस साल तक उसे छड़ी की मार से डराएं, लेकिन जब वो सूला साल का हो जाए, तो उससे मित्र के समान बहवार करें, शैकणों गुण रहित्र पुत्रों से अच्छा एक गुणी पुत्र है, क्योंकि एक चंद्रमा ही रात्री के अंदकार को भगाता है, असंखेतारे ये काम नहीं करते, एक ऐसा बालक जो जन्म पे वक्त मिर्ट था, एक मूर्ख दिरगाईू बालक से बेहतर है, पहला बालक तो एक शन के लिए दुख देता है, दूसरा बालक उसके माबाप को जिन्दगी भर दुख की अगनी में जलाता है, वगाय किस काम की, जो ना तो दूद देती है, ना तो बच्चे को जन्म देती है, उसी प्रकार उस बच्चे का जन्म किस काम का, जो ना ही विद्वान हुआ हो, और ना ही भगवान का भक्त हुआ हो, ये बातें एक बार ही होने चाहिए, राजा का बोलना, विद्वान विक्ति का बोलना, लड़की का ब्याहना यदि आप पर मुसीबत आती नहीं है, तो उससे सावधान रहें, लेकिन यदि मुसीबत आ जाती है, तो किसी भी तरहें उससे छुटकारा पाएं खाली बैठने से अभ्यास का नाश होता है, दूसरों को देखपाल करने के लिए देने से पैसा नश्ट होता है, गलत धंग से बुआई करने वाला किसान अपने बीजों का नाश करता है, यदि सेना पती नहीं है, तो सेना का नाश होता है वासना के समान दुशकर कोई रोग नहीं, मोह के समान कोई शत्रु नहीं, कुरूद के समान कोई अगनी नहीं, और स्वस्त ग्यान के समान कोई बोध नहीं समुद्र में होने वाली वर्षा व्यर्थ है, जिसका पेट भरा हुआ है, उसके लिए अन व्यर्थ है, पैसे वाले आदमी के लिए भेट वस्तु का कोई अर्थ नहीं, दिन के समय जलता हुआ दिया व्यर्थ है राजा को उसके नागरिकों के पाप लगते हैं, राजा के यहां काम करने वाले पुजारी को राजा के पाप लगते हैं, पती को पतनी के पाप लगते हैं, और गुरु को उसके शिश्चों के पाप लगते हैं गर्धे से ये तीन बाते सीखें, अपना बोज़ाड होना ना छोड़ें, सर्दी गर्मी की चिंता ना करें, सदा संतुष्ट रहें एक बुद्धिमान व्यक्ति को निमन लिखित बातें किसी को नहीं बतानी चाहिए, कि उसकी दौलत खोचुकी है, उसे एक क्रोध आ गया है, उसकी पत्नी ने जो गलत वहवार किया, लोगों ने उसे जो गालियां दी, वो किस प्रकार बेज़त हुआ है व्यक्ति को हमेशा तीन चीजों से संतुष्ट रहना चाहिए, खुद की पत्नी, वो भोजन जो विधाता ने प्रदान किया है, और उतना धन जितना इमानदारी से मिल गया और व्यक्ति को इन तीन चीजों से संतुष्ट नहीं होना चाहिए अभ्यास, भगवान का नाम स्मरण और परोपकार हाथी से हजार गज की दूरी रखें घोडे से सौ की, सींग वाले जानवर से दस की लेकिन दुष्ट जहां भी हो उस जगह से ही निकल जाए एक शक्तिशाली आदमी से उसकी बात मान कर समझोता करें एक दुष्ट का प्रतिकार करें और जिनकी शक्ति आपकी शक्ति के बराबर है उनसे समझोता विनम्रता से या करें एक राजा की शक्ति उसकी शक्तिशाली बुझाओं में है एक ब्राह्मन की शक्ती उसके स्वरूप ग्यान में है, एक स्त्री की शक्ती उसकी सुन्दर्ता, तारुन्य और मीठे वचनों में है यदि आप शेर की गुफा में जाते हो, तो आपको हाथी के माथे का मनी मिल सकता है, लेकिन यदि आप लोमड़ी जहां रहती है, वहां जाते हो, तो बचड़ी की पूँच या गधे की हड़ी के अलावा कुछ नहीं मिलेगा यदि ग्यान को ब्योग में न लाया जाए, तो वो खो जाता है, आदमी यदि अग्यानी है, तो खो जाता है, सेना पती के बिना सेना खो जाती है, पती के बिना पतनी खो जाती है वो कमीने लोग जो दूसरों की गुप्त खामियों को उजागर करते हुए फिरते हैं, उसी तरहें नश्ट हो जाते हैं, जिस तरहें कोई साप चीटियों की टीलों में जाकर मर जाता है इन सातों को जगा दें, यदि वो सो गए हैं, विद्यार्थी, सेवक, पथिक, भूखा आदमी, डरा हुआ आदमी, खजाने का रक्षक और खजानची इन सातों को नीम से कभी नहीं जगाना चाहिए, साप, राजा, बाग, डंक करने वाला कीड़ा, छोटा बच्चा, दूसरों का कुत्ता और मूर्ख सुभह उठकर दिन भर जो दाव आप लगाने वाले हैं, उसके बारे में सोचें, दोपहर को अपनी मा को याद करें, रात को चोरों को न भूलें आपको इंद्र के समान वैभव प्राप्त होगा, यदि आप अपने भगवान के गले की माला अपने हातों से बनाएं, अपने भगवान के लिए चंदन अपने हातों से घिसे और अपने हातों से पवित्र ग्रंथों को लिखें जिसे अपनी कोई अकल नहीं उसकी शास्त्र क्या भलाई करेंगे एक अंधा आदमी आईने का क्या करेगा अपने निकट संबंधियों का अपमान करने से जान जाती है दूसरों का अपमान करने से दौलत जाती है राजा का अपमान करने से सब कुछ जाता है और एक ब्रह्मन का अपमान करने से कुल का नाश हो जाता है जिसके पास में विद्या है वो शक्तिशाली है निर्भध पुरुष के पास क्या शक्ति हो सकती है एक छूटा खर्गूश भी चतुराई से मदमस्त हाती को तालाब में गिरा देता है जो घर ग्रहस्ति के काम में लगा रहता है वो कभी ज्यान प्राप्त नहीं कर सकता मास खाने वाले के हिर्दे में दया नहीं हो सकती लोभी व्यक्ति कभी सत्य भाषन नहीं कर सकता और एक शिकारी में कभी शुद्धता नहीं हो सकती एक विद्यार्थी पूर्ण रूप से निम्न लिखित बातों का त्यार करें काम, क्रूध, लूब, स्वादिष्ट भोजन की अपेक्षा, शरीर का श्रिंगार, अध्यादिक जिग्यासा, अधिक निद्रा, शरीर निर्वाह के लिए अध्यधिक प्रयास एक गुन्वान विक्ति को वो सब कुछ दान में देना चाहिए, जो उसकी आवशक्ता से अधिक है, केवल दान के कारण ही कर्ण, बाली और राजा विक्रमा दित्य आज तक चल रही हैं, देखिए उन मधु मख्यों को, जो अपने पैर दुखे से धर्ती पर पटक रही है, व नहीं दान दिया और नहीं खुद खाया, अभी एक पल में ही कोई हम से सब चीन कर ले गया, वे लोग जो इस दुनिया में सुखी हैं, जो अपने संबंधियों के प्रती उदार हैं, अंजाने लोगों के प्रती सेहिदय हैं, अच्छे लोगों के प्रती प्रेम भाव रखत हैं, विद्वानों से कुछ नहीं चुपाते, दुश्मनों के सामने साहस दिखाते हैं, बड़ों के प्रती विनम्र और पत्नी के प्रती सक्त, हमारा शरीर नश्वर है, धन में तो कोई स्थाई भाव नहीं है, मृत्यू हर दम हमारे निकट है, इसलिए हमें तुरंत पुर द्धन को मिट्टी का ढेला, दूसरों के सुख दुख को अपने सुख दुख उसी को सही दृष्ठी प्राप्त है, और वही विद्वान भी है, जिसे दौलत, अनाज और विद्या अर्जित करने में और भोजन करने में शर्म नहीं आती, वो सुखी रहता है, इस धर्ती पर अन, जल और मीठे वचन, ये असली रत्न है, मूर्खों को लगता है, पत्थर के टुकड़े रत्न है, जो व्यक्ति बुद्धिमान है, वो निम्न लिखित बातें किसी को न बताए, वो ओशधी उसने कैसे बनाई, जो अच्छा काम कर रही है, वो परोपकार जो उसने किया, उसके घर के जगडे, उसकी उसकी पत्नी के साथ होने वाली व्यक्तिकत बातें, उसने जो ठीक से नपका हुआ खाना खाया, जो गालियां उसने सुनी, मुझे वो दौलत नहीं चाहिए जिसके लिए कठोर यातना सहनी पड़े, या सदाचार का त्याग करन पड़े, या अपने शत्रू की चापलूसी करनी पड़े, इस दुनिया के व्रिक्ष को दो मीठे फल लगे, मधुरवचन और सत्संग, जिसका ज्यान किताबों में सिमट गया है, और जिसने अपनी दौलत दूसरों के सुपुर्द कर दी है, वो जरूरत आने पर ज्यान य अपनी महक नहीं छोड़ते, हाथी बूड़ा होने पर भी अपनी लिला नहीं छोड़ता, गन्ना निचोड़े जाने पर भी अपनी मिठास नहीं छोड़ता, उसी प्रकार उंचे कुल में पैदा हुआ व्यक्ति, अपने उन्नत गुणों को नहीं छोड़ता, भले ही उसे क बाहर दिखाई देती है, वो भी आसानी से हासिल हो सकती है, यदि हम तप करते हैं, क्योंकि तप से उपर कुछ नहीं। वो इंद्र के राज्य में जाकर क्या सुख भूगेगा, जिसकी पतनी प्रेम भाव रखने वाली और सधाचारी है, जिसके पास में संपत्ती है, जिसका पुत्र सधाचारी और अच्छे गुण वाला है, जिसको अपने पुत्र द्वारा पौत्र हुए हैं। जो व्यक्ति गुणों से रहित है, लेकिन जिसकी लोग सरहना करते हैं, वो दुनिया में काबिल माना जा सकता है, लेकिन जो आदमी खुद की ही डिंगे हांकता है, वो अपने आपको दूसरों की नजरों में गिराता है, भले ही वो स्वर्ग का राजा इंद्र हो। मुझे वो दौलत नहीं चाहिए, जिसके लिए कठोर यातना सहनी पड़े, या सदाचार का त्याग करना पड़े, या अपने शत्रु की चापलूसी करनी पड़े। सभी जीव मीठे वचनों से आनन्दित होते हैं, इसी लिए हम सबसे मीठे वचन कहें, मीठे वचन की कोई कमी नहीं है। गरीबी, दुख और एक बंधी का जीवन, ये सब व्यक्ति के किये हुए पापों का ही फल है। पानी पर तेल, एक कमीने आदमी को बताया हुआ राज, एक लायक व्यक्ति को दिया हुआ दान, और एक बुद्धिमान व्यक्ति को पढ़ाया हुआ शास्त्रों का ज्यान, अपने स्वभाव के कारण, तेजी हमें अभिमान नहीं होना चाहिए जब हम ये बाते करते हैं। परोपकार, आत्मसयम, पराकरम, शास्त्र का ज्ञान हासिल करना, विनम्रता, नितिमत्ता, ये करते वक्त अभिमान करने की इसलिए जरूरत नहीं क्योंकि दुनिया बहुत कम दिखाई देने वाले दुरलब रतनों से भरी पड़ी है. यदि हम किसी से कुछ पाना चाहते हैं, तो उससे ऐसे शब्द बोलें, जिससे वो प्रसन्न हो जाए. उसी प्रकार, जैसे एक शिकारी मधुर गीत गाता है, जब वो हिरन पर बान चलाना चाहता है. जो व्यक्ति राजा से, अगनी से, धर्म गुरु से और स्त्री से बहुत परिचय बढ़ाता है, वो विनार्ष को प्राप्त होता है. जो व्यक्ति इनसे पून रूप से अलिप्त रहता है, उसे अपना भला करने का कोई अवसर नहीं मिलता, इसलिए इनसे सुरक्षित अंत रख कर संबंद रखना चाहिए. कुसंग का त्याग करें और संत जनों से मेल जोल बढ़ाएं, दिन और रात गुणों का संपादन करें, उस पर हमेशन चिंतन करें, जो श्राश्वत है और जो अनित्य है उसे भूल जाएं. हाथी का शरीर कितना विशाल है, लेकिन एक छोटे से अंकुष्य से निंत्रित हो जाता है. एक दिया घने अंधकार का नाश करता है, क्या अंधिरे से दिया बढ़ा है? एक कड़कती हुई बिजली एक पहाड को तोड़ देती है. क्या बिजली पहाड जितनी विशाल है? जी नहीं, बिल्कुल नहीं, वही बड़ा है जिसकी शक्ति छा जाती है, इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि आकार कितना है। आप चाहे सौ बार पवित्र जल में स्नान करें, आप अपने मन का मैल नहीं धो सकते। उसी प्रकार, जिस प्रकार मदिरा का पात्र पवित्र नहीं हो सकता, चाहे आप इसे गरम करके सारी मदिरा की भाब बना दें। जो व्यत्ती एक साल तक भोजन करते समय भगवान का ध्यान करेगा और मुह से कुछ नहीं बोलेगा, उसे एक हजार करोड वर्ष तक स्वर्ग लोग की प्राप्ति होगे। शेर से एक बात सीखें, बगुले से एक, मुर्गे से चार, कववे से पाँच, कुत्ते से छे और गधे से तीन। शेर से ये बढ़िया बात सीखें कि आप जो भी करना चाहते हैं वो एक दिली हो और जबरदस्त प्रयास से करो। बुद्धिमान व्यक्ति अपने इंद्रियों को बगुले की तरह वश्मे करते हुए, अपने लक्षे को जगह, समय और योग्यता का पूरा ध्यान रखते हुए पूर्ण करें। मुर्गे से चार बातें सीख लीजिए, सही समय पर उठें, निडर बने और लड़ें, समपत्ति का रिष्टेदारों से उचित बटवारा करें, अपने कष्ट से अपना रोजगार प्राप्त करें। कववे से ये पांच बातें सीख लीजिए, अपनी पत्नी के साथ एकांत में प्रणाय करें, निडरता, उप्योगी वस्तों का संचय करें, सभी और द्रिष्टी गुमाएं, दूसरों पर आसानी से विश्वास न करें। कुत्ते से ये बातें सीख लीजिए, बहुत भूक हो, पर खाने को कुछ न मिले या कम मिले, तो भी संतोश करें। गहरी नींद में हो, तो भीक्षन में उठ जाएं, अपने स्वामी के प्रती बेहिचक इमानदारीक रखें, निडरता। गधे से ये तीन बाते सीखें, अपना बोजह ढूना ना छोड़ें, सरदी गर्मी की चिंता ना करें, सदा संतुष्ट रहें। जो विर्ती इन बीस गुणों पर अमल करेगा, वो जो भी करेगा सफल होगा। दूस्त उम्मीद है आपको चानक के नीती से बहुत कुछ नया सीखें। झाल झाल बाते सीखें, स्थानक करें दूस्त industry विर्डरा उना करें। झाल – झाल झाल झाल